राष्ट्री ये सोयंस्विक संग के सरसंग चालक डक्टर मोहन्राव भागवत जी आधर्णिय प्रधान मंत्री जी उत्तर प्रदेश के आधर्णिय मुख्य मंत्री जी आधर्णिय राज्यपाल महोदया देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी जित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी जित्व करने वाले निमंत्रीत महानुभाव आज का आनंद शब्दों में वरणन आती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वर लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उच्छा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहाँ पर अनुभव कर रहे पूर्ण देश में यही वातावरण है छोटे छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडो बंदू वहाँ पहुच ना पाए ऐसे घरगर के हमारे नागरिक सजन माता भगिनी सब भाव विवहोर है सब में आनंदा है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पधारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर वरत रखा जितना कठोर वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर वरताचरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचय है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे अयोज्या में रामलला आये अयोज्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर तो अयोज्या में कलह हुआ अयोज्या उस पुरी का नाम है जिसमें कोई द्वंद्व नहीं जिसमें कोई कलह नहीं जिसमें कोई दिविदा नहीं वो हुआ चौदा वर्ष वर्वास में गए है वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे सुवर्ण दिवस देख रहे उनका स्मरण प्राण प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्तरबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदाइन्या हरण होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्त है परण्तु उसमें हमारी लिए कर्तव्यका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है जाने मला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौति का तापा राम राज नहीं कहुई बापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरतश्रुती नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ज्यानी सब कृतज्य नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरीकों का जो वर्णन है हम भी इस गवरों में भारत वर्षकी संताने हैं कोटी कोटी कंथ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवार को रखने का तब आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परस्पर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने के आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या ये बात बताई वो सामान्य नागरीक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरन करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरन करते थे और अंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्मरत थे याने क्या थे इस पर कठिन भाषा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करुणा शुचिता तपस उसका आज हमारे लिए युगानुकूल आचरण क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको ये जानकर आपस में समन वैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन्वे रखकर व्यवार करना ये धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को रहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भे करता है यह सब समाज बांदाओ हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख़ दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सेवा करें दोनों हाथों से कमाएं अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सेवा और परोपकार के माध्यम से यह करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए सैयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छाए है और इसलिए अपने आपको सह्यम में रखते है तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेगी गांधी जी कहते थे Earth is enough for everyone's need but it cannot satisfy everyone's greed तो लोब नहीं करना सह्यम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामोहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदध्वम संवो मनावसी जानता हो हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सामतिका सम्वाद निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने जैश को विश्व गुरू बनाएंगे ये तपस हम सब को करना है पास्सो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतगे का है मैं यहाँ बैठता हूँ तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी दी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी दी के नाते मैं ये अवदान स्विकार करता हूँ और उनी को अरपन करता हूँ परंतु उनका ये व्रत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन करना ये अपना करतव्य बनता है राम लला आये है हमारे मन को अलादित करने के लिए उत्था ही करने के लिए प्रेरणा देने के लिए साथ साथ इस करतव्य की याद दिलाकर उसमें कृति प्रवन करने के लिए आये है उनका अधैस सर पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहे है देख रहे है अभी इस इक्षन से इस व्रत का पालन हम करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हूँ और मेरे चार शब्द समाप्त कर रहा हूँ